नमस्ते मैं निश्था त्रिपाटी व्याक्याता बहुतिक सास्त्र स्वामियात्मान उत्कृष्ठ हिंदी माध्यां विद्याले में का पदस्तू और मैंने निश्था 2.0 का प्रसिक्षन प्राप्त किया है जिसका अनुबह मुझे बहुत अच्छा हुआ और मुझे बहुत स कि इस प्रसिक्षन में प्रतेक टॉपिक को बहुत अच्छे से एक्स्लें किया गया है उसका परिचे उसकी अवधारना उसकी गतिविधी रूप रेखा उसके क्या उपियोग हो सकते हैं उसको समाजिक जीवन में कैसे जोड़ा जा सकता है अन्य विसेयों से किस प्रकार से उसको अपने दैनिक जीवन में हम ला सकते हैं यह बताया गया है उसका सारांस को बहुत अच्छे से एक्स्प्लें किया गया है सारांस के बाद जो मुल्यांकन का कारे वह और ही ज्यादा इस प्रसिक्षन को सक्रिय बनाता है जो कि व्यक्ति जब मुल्यांकन में भाग लेत है तो शकृये तरीके से उसको बढ़ता है उसको समझने का प्रयाश करता है इसमें बहुत सारे जो टॉक्पिक हैं बहुत ही अच्छी है जैसे कि कला शमय किति शिक्षा कला से संब्धित जेंडर का समाभेशन ये भी बहुत अनिमारे है बच्चों में जेंडर की समझ और किस प्रकार से इसको सही तरीके से समझ ना और जैसे की वैवसाइक सिक्षा का ध्यान इसमें समीलिद किया गया है जिसको हमें अपने पार्टिक्रम में सामिल करने का सुचाओ दिया गया है जो की बहुत सही है किलोनों पर आधारित सिक्षा सास्तर भी बताया गया है वो भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा कुछ टेकनिकल एरर भी आये इस प्रसिक्षन को करने में जैसे कि जब हम प्रसिक्षन को प्राराम कर रहे थे कुछ टॉपिक को पढ़ने के बाद यदि हमने सट डाउन कर दिया और फिर अगर स्टार्ट करते हैं तो वो सुरू से प्राराम होता था जहां से छोड़ा था वहां से प्राराम नहीं होता है जिससे कि समय वेस्ट होता है दूसरी चीज उसके जो सर्टीफिके डाउनलोड में भी प्रॉब्लम आ रही थी कई लोगोंने मुल्यांकन का कारे कंप्लीट कर लिया है उसके बावजूद भी उनका सर्टीफिके डाउनलोड नहीं हो रहा था तो यदि इस प्रसिक्षन के टेक्निकली एरर को सुधार दिया जाए तो यह प्रसिक्षन सर्वस्ट है और इस प्रसिक्षन का सबसे जो सकरात्मक बिंदू है वो यह है कि यह पेंडेमिक कालमेच शुरू हुआ जब चारो और निरासा की इस्तिती हो गई थी स्कूलों के लिए तो बहुत ही निरासा जनक इस्तिती थी स्कूले बंद हो गई थी पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पा रही थी सिक्षक बहुत पारिशान थे उस समय पर जब यह प्रसिक्षन आया तो हर सिक्षक के मन में जो योगी भी रहने